नमस्कार, इंस्पिरेशन जांक्षन में मैं माला जन फिर से स्वागत करती हूँ आपका। यह तो हम सब जानते हैं कि हम इंडियन्स पूरी दुनिया में अपने बुद्धी का बुलबाला रखते हैं। और कहीं पर भी चले जाएं, आपको कुछ और मिले ना मिले, भारती है जरूर मिलेंगे। ऐसे में एक इंडियन किसी कंडिशन के चलते अपनी यहां की जॉब छोड़कर कैनाडा में जॉब करने चला जाता है। एक बहुत बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर में, जहां पर सुई से लेकर कार तक अविलेबल होती है। ऐसे में बॉस उसको जॉब पर रखने से पहले पूछता है कोई वर्क एक्स्पीरिंस है या नहीं। तो वो बड़ा सकुचाते हुए कहता है जी सर थोड़ा बहुत तो है। बॉस उसको एक ट्रायल डे के लिए रखता है और वे बड़े मन लगा कर पूरे दिन काम करता है। शामकर उसको वापिस बॉस के सामने प्रेजेंट होता है और वे पूछता है कैसा रहा अज का दिन कितने कस्टमर्स क्राक किये। इस पर इंडियन जवाब देता है सर दिन अच्छा रहा एक ही कस्टमर क्राक किया। बहुत एकदम शॉक्ट, एक कस्टमर पूरे दिन में, तुम जानते हो, मैं नए एमप्लोईस को रखता हूँ, तो वो एक दिने 15 से 20 कस्टमर्स क्राक करते हैं, तुमने किया क्या है आज, कितने की सेल्स बनाई? सर, 93,300 डॉलर्स, आप उसका जवाब सुनकर सर, फिर से शॉक्ट था, इतनी बड़ी सेल एक कस्टमर से, ये कैसे पॉसिबल है? ऐसा क्या बेचा तुमने उसे? सर, एक छोटा फिशिंग हुक बेचा था पहले, उसके बाद कुछ मीडियम साइज, और फिर कुछ बड़ी साइ जाया कि कोस्टल रीजिन में तो आपको बोट की जरुत होगी, इसलिए मैं उन्हें बोट सेक्शन में ले गया और एक बड़ी स्नूकर बोट बेची, बोट बेचने के बाद मैंने उसे पूछा पर कहा रहने के प्लान्स है वहाँ पर, उनके कोई ऐसे प्लान्स नहीं थे, तो मैंने उनको एक बड़े साइस का कैंपिंग टेंट बेचा, अब जब ये दॉनल्स चीजे इतनी बड़ी थी और उनकी गारी उसके अकॉर्डिंग की नहीं थी, तो मैंने उन्हें कन्विंस किया, कि आप गारी चेंज करें, इसलिए मैं उन्हें कार सेक्शन में ले गया और एक बड़ी सुवी गारी बेची, अब ये सब आही गया था, वो वहाँ पर इतना स्टे करने वाले थे, तो कुछ डॉलिस के उन्हें ग्रॉसरी और ड्रिंक्स भी खरीद ली, बिचारा बॉस जबी तक ये शिकायत कर रहा था, कि एक कस्टमर क्राक हिया, वो दो कदम प इस पर वे इंडियन बड़े रिलाक्सिंग अंदाज में जवाब देता है, आजी नहीं सर, फिशिंग होग थोड़ी ना खरीदने आया था, वह तो एक सरदर्थ की दवाई खरीदने आया था, वो तो मैंने उसे यह समझाया, कि सरदर्थ के लिए सबसे अच्छा उपाय है इस पर उनने मेरे कहने से यह सब सामान खरीदा, बॉस उसकी स्किल्स का दीवाना हो चुका था, और इंडियन मार्केटिंग स्किल्स को तो वो मान ही चुके थे, तो आप भी मानते हैं ना, कि हम इंडियन कहीं भी जाएं, अपनी छाप छोड़ कर ही आते हैं, कैसी लगी कह मेहानी जरूर से बताएगा, तब तक के लिए, बबाई, टेक केर, थांक यू